Hello traders and welcome to the studio members. Indiabulls Housing Finance को हमने आज के दिन ट्रेड किया था। काफ़ी अच्छा फॉर्मेशन इसकी डेली टाइम फ्रेम पर हुई थी, जो हम बोलते हैं वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो जाते हैं बट प्राइस अपनी एक रेंज के बाहर नहीं निकलता और जब ब्रेकआउट होता है तो बड़ा ब्रेकआउट होता है। इसको भी समझेंगे। लास्ट सेशन में हमने जो ट्रेड एग्जीक्यूट किया था करीब फ्राइडे और थर्सडे को बैंक निफ्टी का ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, कोशिश करेंगे उसका भी स्क्रीनशॉट हम बगल में पुट कर देंगे। करीब ग्यारह साढ़े ग्यारह हज़ार का प्रॉफिट हमने उसके अंदर निकाला। सो अब निफ्टी हो, हो गया, बैंक निफ्टी हो गया, या स्टॉक जिसमें हमको एक सही सेटअप मिलेगा हम इसमें भी ट्रेड एग्जीक्यूट करके आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। यहाँ पर देखिए ये जो ग्रीन वाली कैंडल भी बन रही है, प्राइस पहली चीज़ तो कॉन्टीन्यूसली फॉल हो रहा है नीचे की तरफ और देखिए प्राइस भी नीचे की दिशा में आ रहा है, मतलब कि जो इसका फॉल है ये बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है। इसके बाद में देखिए ये जो ग्रीन वाली volume बन रही है ना, इसका ब्रेकआउट हो गया और प्राइस अपनी सेकंड लास्ट कैंडल जो ब्लैक वाली कैंडल यहाँ से बाहर नहीं निकल पा रहा और प्राइस अभी भी डाउन साइड की तरफ ही मूव कर रहा है विद डिक्रीजिंग volume. फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर जब हम लोग इसको देखेंगे, इसको फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर कर लेते हैं, सेम फॉर्मेशंस देखना। आज प्राइस ने volume के साथ अप साइड की तरफ ब्रेकआउट दिखा। यहाँ पर भी देखिए एक रेजिस्टेंस बना, अब इस रेजिस्टेंस से मार्केट नीचे की तरफ, फिर हाई, यहाँ पर देखिए कंसोलिडेट होता रहा। काफ़ी सारे ऑर्डर यहाँ पर पेंडिंग पड़े होते जो कि बाई साइड की तरफ थे। आज मॉर्निंग का जैसे सेशन स्टार्ट हुआ है, प्राइस ने एक बड़ा सा गैप अप दिखाया, नीचे की तरफ है एक पिन बार बने। यहाँ से इंडिकेट ये होता है कि जितने भी ऑर्डर्स हमारे लगे हुए थे वो सारे के सारे एक्टिवेट हुए, सारे ऑर्डर्स एक्टिवेट हुए। इसको भी हम लोग समझेंगे। जिस तरह से इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस को हमने ट्रीट किया, इसके पीछे के प्राइस एक्शंस क्या लॉजिक रहा है, किस वजह से हमने इसके अंदर सिर्फ बाइंग की, कंफर्मेशंस वगैरह क्या थे, पूरे प्राइस एक्शंस को एक एक करके समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग अपनी ऑर्डर बुक देखते हैं। ऑर्डर बुक में क्वान्टिटीज़ वगैरह क्या है, कितने प्राइस पर देखा उसको देख लेंगे। सो ऑर्डर बुक ओपन करेंगे। वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड क्वान्टिटीज़ के साथ हमारी बाई हुई थी one sixty one point four five पर मार्किंग्स में, और यहाँ पर थोड़ा बहुत डिफरेंस होगा। स्टॉप लॉस वन फाइव नाइन, करीब एक रुपये का स्टॉप लॉस हमारा आया था। हालांकि उस हिसाब से देखेंगे तो स्टॉप लॉस थोड़ा सा बड़ा था। इसको रिफ्रेश कर लेते हैं। ओके, सो one fifty nine point zero five का अपना स्टॉप लॉस था एंड क्वांटिटीज़ जो हमने इसके अंदर बुक की थी one seventy one point seven zero पर ऑर्डर्स लगे थे, लेकिन जो क्वांटिटीज़ मिली थी, एग्जीक्यूशन हुआ था वो one seventy one point nine zero पर एक्टिवेट हुई थी सारी क्वांटिटी अपने। सो करीब चौदह हज़ार के आसपास, क्योंकि जब हम निकल रहे थे तो लास्ट में निकलते निकलते बड़ा मूवमेंट हो गया था। पोजिशन बुक में आप देखोगे करीब पंद्रह हज़ार छः सौ के आसपास का fifteen fifteen thousand six hundred seventy five rupees का प्रॉफिट है, विच इज़ <laughs> इनफ। जो बेसिक हम लोग आर आर रेशियो निकालते one is to three, one is to three point five, one is to four ये रहता है, लेकिन आज का करीब वन इस टू फाइव का आर आर रेशियो हम लोगों को मिला। अब ये जानबूझ के हमने नहीं निकाला कि वन इस टू फाइव हम लेकर के लेकर के बाहर निकलेंगे, लेकिन वैसे आप कभी कभी एग्जिट करो और लास्ट में मूवमेंट आ जाती है बड़ी, क्योंकि ब्रेकआउट आ गया था। अभी कैंडल्स जब आप देखोगे चार्ट पर चलेंगे ना तो कैंडल्स आप देखोगे बड़ी कैंडल बन गई थी आखिरी में, निकलते निकलते ये प्रॉफिट मिल गया। <laughs> तो ये एक तरह का कॉम्प्लीमेंट था जो मार्केट ने हम लोगों को लास्ट सेशन में दिया। तो ठीक है, अब ये भी नहीं है कि निकलते समय कोई हड़बड़ी लगा दी हमने या फिर हड़बड़ी से जितना भी मिल गया उतने प्रॉफिट्स हम निकाल दें। पोजीशन में निकाली, एक ऑर्डर में पुट किया, वहाँ पर एग्जिट नहीं हो पाया तो थोड़ा सा आगे जा करके दो चार पॉइंट और भी हमको उसके अंदर मिल गया।
एक काफ़ी अच्छा movement India bull housing finance ने दिखाया है और साढ़े चार पाँच परसेंट का move India bull housing finance के अंदर हुआ। और ये रीज़न क्या था, क्यों इतना बड़ा मूवमेंट दिखाया है? एस भी हमने करीब एक परसेंट से ज़्यादा के स्टॉप लॉस लगा दिया था। मॉर्निंग में प्राइस हमारा डेढ़ परसेंट से ज़्यादा चल चुका था, फिर भी हमने इसको ट्रेड किया था। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, कॉमेंट्स कीजिएगा एंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आगे बढ़ने से पहले इन टेक्निकल एनालिसिस को, कैंडलस्टिक्स को, रिजल्ट्स को, प्रॉफिट को, एक तरह से पूरी मार्केट को ही अगर हम एक साइड में रख दें तो आप देखोगे पिछले तीन साल से कॉन्टीन्यूसली हम सिर्फ और सिर्फ इंट्राडे स्टॉक्स के ऊपर काम कर रहे हैं जो कि हम पब्लिश कर रहे हैं। इससे पहले जो हम काम कर रहे थे वो भी स्टॉक्स के अंदर था, लेकिन वो उतना हम पब्लिश नहीं करते थे। तो इधर ढाई से तीन साल से लगातार हम आप लोगों को अपने जिस भी सिस्टम्स के ऊपर काम करें, जैसे भी ट्रेड एग्जीक्यूट करें, वो सारे के सारे एज इट इज़ एक्सप्लेन कर देते हैं। क्या रीज़न रहा है कि अभी तक हमने निफ्टी या बैंक निफ्टी और ऑप्शन TRADING पर स्विच नहीं किया और अब जाकर के धीरे धीरे हम स्विच करेंगे। स्विच करेंगे इसका मतलब ये नहीं कि फिर अब हम स्टॉक्स TRADING छोड़ ही देंगे। मेरे लिए वो भी एक तरह का हम जो ट्रीट करेंगे डेरिवेटिव्स को, उसको भी एज अ स्टॉक ही ट्रीट करेंगे। हम जिस भी प्राइस एक्शन को ट्रेड कर रहे हैं, हमें पर्टिकुलर स्टॉक्स में वो प्राइस एक्शन चाहिए। सेम प्राइस एक्शन हमें निफ्टी और बैंक निफ्टी में भी अगर मिलेगा तो हम उसको भी ट्रेड कर देंगे। सो निफ्टी हो गया, बैंक निफ्टी हो गया, फिन निफ्टी हो गया, जितने भी सेगमेंट्स ट्रेडेबल हैं ऑप्शंस को लेकर के, सो स्टॉक्स की कैटेगरी में हम उनको भी डालेंगे। और जो अपने प्राइस एक्शन, अगर हमें लगेगा कि इन निफ्टी के अंदर प्राइस एक्शन सही नहीं, हमें टाटा स्टील के अंदर प्राइस एक्शन सही लगे तो हम टाटा स्टील को ट्रेड कर देंगे। रिलायंस के अंदर में सही नहीं लगे, हमें निफ्टी बैंक निफ्टी के अंदर ट्रेड सही लगा या प्राइस एक्शन सही लगे तो हम उस दिन उसको ट्रेड कर देंगे। जो भी रिलायबल होगा। हम फिक्स नहीं हो सकते हम ऑप्शन TRADING के ऊपर, क्योंकि लॉजिकली आप देखो तो वो ट्रेड जो चार्ट है वो तो एक ही है। ये कुछ नियम है, देखिए वो जो एक एक बात है ना, जो एक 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 अपना नियम है जिसको कि मान करके हम चल रहे हैं आज तक, और उसी के ऊपर हमारा बिलीव भी है। सिर्फ मेरा एक नियम है, हमारे ट्रेड एग्जीक्यूशन के लिए पर्टिकुलर एक प्राइस एक्शन हमें चाहिए होता है। एक बार अगर उस प्राइस एक्शन को देखते हुए हम कन्विंस हो गए ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए, और अगर हमने वो ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया तो अब या तो स्टॉप लॉस या टारगेट, इसके बीच में हम एग्जिट नहीं करते, नहीं करते, नहीं करते। और ऐसा मेरा मानना है कि आप लोगों को भी नहीं करना चाहिए। सिर्फ एक ये नियम बना लो, इसके अलावा जो भी psychology, money management, risk management, इनकी अपनी इंपॉर्टेंस है अपनी जगह पर, लेकिन इन सारी चीज़ों को मानते हुए भी अगर इस एक बात को आपने नहीं माना ना, तो सिर्फ इस, इस एक अनियमितता की वजह से आपको बहुत सारे लॉसेज हो सकते हैं, जो कि हम उम्मीद करते हैं कि आप फॉलो करते होगे। बहुत ज़्यादा चकाचौंध में इधर उधर इंडिकेटर्स, फलाना ढिमकाना, support resistance, ये एस एम, वो CHoCH, change of character, break of structure, higher high lower lows, और ये सारी सब कुछ एक साइड में।
ये सब कुछ टेक्निक्स पर आ जाएगा। लेकिन इन सारी चीज़ों को पढ़ने के बाद में जब हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करने जाते हैं ना, और जहां हमने देखा कि ग्रीन कैंडल, चलो बाई कर लेते हैं, आपने यहाँ पर एंट्री ली, प्राइस ऊपर की तरफ गया, थोड़ी देर तो प्रॉफिट दिखाया और अगेन देखिए एक रेड कैंडल बना दी, और इसने अभी तक आपका स्टॉप लॉस नहीं लिया, लेकिन यहाँ से आप एग्जिट हो गए क्योंकि आप लॉस में आ गए ना। वो वापस से देखिए प्राइस आपका ऊपर की तरफ जाने लगा, फिर आपने देखा वाह मार्केट ऊपर जा रही, फिर ऊपर जा रही, फिर ऊपर जा रही, अगेन देखिए रेड कैंडल बनी, यहाँ से एग्जिट। ये बहुत लोग करते होंगे, सिर्फ ये ब-, ब-, मेरी बातें ही नहीं है, ये चीज़ें अगर आप मार्केट को इतना डीपली और इतना सीरियसली नहीं ले रहे हो ना, सीरियसली नहीं लेने का मतलब ये नहीं कि फिर आप मेहनत नहीं कर रहे हो, उसको बहुत पोटेंशियल के साथ पढ़ नहीं रहे हो। सीरियसली मतलब मैनेजमेंट्स वगैरह को, और जिन रूल्स की हम बात करें उन रूल्स को अगर आप इतना सीरियसली नहीं ले रहे हो तो ये सारे काम आप लोग डेली करते होगे, सभी नहीं लेकिन ज़्यादातर लोग ये काम करते हैं। ह्यूमन साइकोलॉजी है, जब तक प्रॉफिट है तो ठीक है, हमें थोड़ा सा भी लॉस बर्दाश्त नहीं, हम तुरंत एग्जिट कर देंगे। और दूसरी चीज़ क्या है, लॉस हो रहा है, अरे लॉस हो ही नहीं सकता, फिर अभी ऊपर जाएगा, फिर से नीचे आएगा, अभी ऊपर जाएगा, फिर से और नीचे आएगा, ये तो भी और ऊपर जाएगा, फिर और नीचे आएगा, ये तो भी और ऊपर जाएगा। प्राइस आपका नीचे नीचे गिरता जा रहा है, आप दिख रहा है सामने कि आपका एसएल जा चुका है, आप स्टॉप लॉस को नीचे के नीचे आप ट्रेल करते चले जा रहे हो, उसको और बढ़ा रहे हो और बढ़ा रहे हो, अभी मार्केट ऊपर जाएगी, पता चल रहा है तीन बज चुके हैं, दस हज़ार का आपका मिनिमम था कि इससे ज़्यादा आप लॉस नहीं करोगे, और यही दस हज़ार की बजाय आप साठ हज़ार पचास हज़ार रुपये का लॉस करके आ रहे हो मार्केट में। ये सब क्या है? ये वही चीज़ है ना जिसे एक नियम की हम बात कर रहे हैं आपसे। जैसे ही प्राइस आपका ऊपर की तरफ गया, आपने दूसरी बार एंट्री ली, प्राइस दोबारा से देखिए नीचे की तरफ आने लगा, आपने फिर से एग्जिट मार दी, फिर से प्राइस ऊपर की तरफ जाने लगा। अब आप क्या करोगे ना, अब आप एग्जिट नहीं मारोगे, अब आने दो उसको नीचे, देखिए ये तो ऊपर ही जा रहा है ना, जब जब हम एग्जिट मार रहे हैं सीधे ऊपर ही चला जा रहा है। अब आप कर दो एंट्री, अब हम नहीं निकलेंगे बाहर, अब बैठ गए यहाँ गया यहाँ, अरे लो इतनी बड़ी कैंडल बन गई, इतनी बड़ी कैंडल बन गई, अब आप बैठे हो बेवकूफ़ बन के, इसको तो ऊपर जाना चाहिए, मार्केट तो नीचे आ गई है, कर दिया लॉस। आपने क्या किया, यहाँ से फिर आपने शॉर्ट सेलिंग मार दी कि प्राइस को अब तो नीचे की तरफ जाना चाहिए, थोड़ी देर तक रेंज में फंसा रहा, आगे चल करके हम लोग देख रहे हैं लो अब हम शॉर्ट सेलिंग करें तो प्राइस हमारा ऊपर की तरफ भाग रहा है, वो सीधे ऊपर की तरफ निकल गया, चला गया, जो भी प्रॉफिट वगैरह सारा का सारा लेकर के मार्केट निकल गया। आप सेल करो तो स्टॉप लॉस हिट, बाई करो तो स्टॉप लॉस हिट। ये सारी चीज़ें पता है क्यों होती हैं? नियम फिक्स नहीं है हम लोगों के, हम अपने हिसाब से अपनी स्ट्रेटजीज़ को और अपने मैनेजमेंट्स को मॉडिफाई कर लेते हैं लाइव मार्केट में। नियम ये बोलता है कि आपको मॉडिफिकेशंस लाइव मार्केट में नहीं करने हैं, अपने रूल्स को पहले बना लो। ये बहुत पुराना एक टैग लाइन है, मार्केट की कहावत है, आप समझ सकते हैं। ये इधर पाँच दस साल की कहावत नहीं है। सबसे पहले ट्रेड्स के रूल बनाओ और उन रूल्स को ट्रेड करो। सब लोगों ने सुना होगा, बीस बार सुना होगा, कई सालों से ये कहावत मार्केट में चलती चली जा रही है, एक ट्रेंड की तरह चल रही है। सुन रहे सभी लोग रहे हैं, समझ सभी लोग रहे हैं, लेकिन अप्लाई कोई नहीं कर रहा है।
अगर एप्लीकेबल हैं ये सारी चीज़ें, अगर आप अप्लाई करो तो सारी ये ये बातें बताने की नौबत ही नहीं आनी चाहिए। मॉरल ऑफ द स्टोरी, सारी चीज़ें पढ़ो, सब कुछ समझो, लेकिन बस एक एक ये नियम याद रखो कि अगर आपने एक बार एंट्री ले ली है तो दोबारा फिर आप एग्जिट करोगे नहीं, या तो स्टॉप लॉस दे दोगे या तो टारगेट ले लो। ज़्यादा कॉन्फिडेंस जैसी कोई चीज़ नहीं होती कि यार ये ट्रेड तो हमें बड़ा अच्छा लग रहा है, इसमें चलो हम दस हज़ार की जगह बारह हज़ार का रिस्क ले लेते हैं। होता है ना, तीन हज़ार की रिस्क कैपेसिटी आपकी है, चलो तीन के बजाय हम पाँच हज़ार का रिस्क ले लेते हैं क्योंकि उसमें कॉन्फिडेंस हमें ज़्यादा है। कितना अच्छा लगता है ना, हम लोग अपने आप को अंदर से कितना बेवकूफ़ बनाते हैं। ऐसा कुछ कोई चीज़ इस तरह की होती ही नहीं है। ज़्यादा कॉन्फिडेंस, ये ज़्यादा कॉन्फिडेंस क्या होता है? आपने क्या भविष्य देख रखा है, आपको ज़्यादा कॉन्फिडेंस है तो क्या आप ज़्यादा रिस्क ले लोगे उसके ऊपर? ऐसा कुछ नहीं करना चाहिए, लॉजिकली ऐसा कुछ नहीं करना चाहिए। अगर एक बार आपने डिसाइड कर लिया ट्रेड करना है तो प्रोफेशनलिज्म ये बोलता है कि अगर आपकी कैपेसिटी तीन हज़ार की है तो फिर आप तीन हज़ार नहीं करोगे। वो अलग बात है कि क्वांटिटीज़ थोड़ी सी ऊपर नीचे हो जाए तो तीन हज़ार दस, तीन हज़ार पंद्रह, तीन हज़ार बीस, तीन हज़ार पच्चीस से थोड़ा बहुत चलता है, लेकिन तीन हज़ार का ये मतलब नहीं कि फिर तीन हज़ार पाँच सौ, तीन हज़ार सौ, तीन हज़ार दो सौ रुपये का आपका रिस्क हो गया बढ़ के, ये फिर अब रूल्स ब्रेक होने लग जाते। तीन हज़ार का मतलब तीन हज़ार, उसको फिक्स करके रखिए अगर ट्रेड करना है तो, नहीं करना तो फिर मत करिए। इसमें हमारा कॉन्फिडेंस कम है, ये जा नहीं पाएगा ऊपर, कुछ तो प्रॉब्लम होगी इसके अंदर, देखने से नहीं लग रहा है। चलो दो हज़ार का रिस्क उसके ऊपर ले लेते हैं। होता क्या है पता, अंजाम ये होता है कि जिस ट्रेड में आप दो हज़ार का रिस्क लोगे वो आपको प्रॉफिट दे देगा, और जिसमें आप ज़्यादा कॉन्फिडेंस हो गए थे, जिसमें आपने तीन हज़ार की बजाय छः हज़ार का रिस्क मार दिया तो उसमें स्टॉप लॉस चला गया। प्रैक्टिकल चीज़ें भुगत चुके हैं हम इस इन, इन सारी चीज़ों को। लास्ट में आकर के सिर्फ हमें इतना समझ में आया, ये सारी चीज़ें एक साइड में जो रूल बनाओ उन रूल्स के अकॉर्डिंग आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे, रूल्स अगर ब्रेक करोगे तो ब्रेक आप भी हो जाओगे। कुछ ज़्यादा सोचना, कुछ ज़्यादा उसके ऊपर ये वो ये कैंडल बन रही है, वॉल्यूम्स का ये वाले ब्रेकआउट हो गए, ये सब ऊपर हो गया है, प्राइस नीचे है, सेक्टर ऊपर है, निफ्टी नीचे है, बैंक निफ्टी ऊपर है, सपोर्ट ब्रेक हो गया, रेजिस्टेंस ब्रेक हो गया, मार्केट हमारी साइड पे पड़ी हुई है। अरे वाह, जी न्यूज़ में ये न्यूज़ रिफ्लेक्ट हो रही है हमको, सी एन बी सी आवाज़ में हमारी ये, ये वाली न्यूज़ रिफ्लेक्ट हो रही है, इसका इफेक्ट इसके ऊपर पड़ेगा। मतलब इतनी सारी हम लोग एनालिसिस कर रहे हैं, जो बुनियादी चीज़ें, जो बेसिक चीज़ें वही भूल रहे हैं। एक नियम बस याद रखो, सिर्फ एक नियम जो अभी तक हम फॉलो कर रहे हैं। अब धीरे धीरे करके जब हम स्विच करेंगे ना ऑप्शन TRADING की तरफ, तो उसमें भी आप देखोगे मेरे फिक्स कुछ कायदे होते हैं, मेरे फिक्स कुछ अपने नियम होते हैं। ये नहीं होगा कि हम बैंक निफ्टी में काम करने गए हैं तो अनरियलिस्टिक से प्रॉफिट पचास हज़ार, अस्सी हज़ार, एक लाख, डेढ़ लाख, ढाई लाख, पाँच लाख के प्रॉफिट चल रहे हैं। इतनी अपनी कैपेसिटी नहीं है, प्रॉफिट लेने की कैपेसिटी नहीं है हमारी अभी इतनी कि हम अस्सी हज़ार की कैपेसिटी के साथ ट्रेड एग्जीक्यूट कर दें। प्रॉफिट अच्छा लगता है, हमें भी अच्छा लगता है, हम लोग कर सकते हैं प्रॉफिट्स, हमें बहुत अच्छे लगते हैं बड़े बड़े प्रॉफिट, लेकिन बड़े प्रॉफिट को लेने के लिए कुछ हमें रिस्क में अपना अमाउंट भी तो डालना पड़ेगा ना। चालीस हज़ार की अगर हम कैपेसिटी का, चालीस हज़ार के प्रॉफिट के लिए अगर हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं तो कम से कम पंद्रह हज़ार का रिस्क या दस हज़ार का रिस्क तो अपने पास रखना ही पड़ेगा मिनिमम। हम अभी एक दिन में पंद्रह हज़ार रुपये का लॉस करने के लिए तैयार नहीं है, तो सिर्फ हमें प्रॉफिट की ही चकाचौंध में नहीं पड़ जाना है कि हमें अस्सी हज़ार एक लाख का प्रॉफिट चाहिए।
कैपेसिटी हमारी है सौ रुपये की, रिस्क कैपेसिटी है सौ रुपये की, और मन में एक इल्यूजन बना करके बैठ गए कि पाँच हज़ार रुपये का रिस्क ले लेते हैं, अभी देखना पैसा हमारा तुरंत डबल हो जाएगा, डबल हो भी जाता है। और उसके अगले दिन क्या होता है ये शायद बताने की जरूरत नहीं है। मॉरल ऑफ द स्टोरी, सारे नियम एक साइड, सारे एनालिसिस एक साइड में, रूल होगा एक, जो नियम है वो सुप्रीम है। एंट्री अगर कर ली है तो अब तो या तुम स्टॉप लॉस ले लेंगे या तो फिर हम टारगेट ले लेंगे। कॉन्फिडेंट हो तो ट्रेड करोगे, प्रॉपर मैनेजमेंट के साथ में ट्रेड करोगे। कॉन्फिडेंट नहीं हो तो वो ट्रेड नहीं करोगे। कम कॉन्फिडेंट में हम कम रिस्क ले लेते हैं, ज़्यादा कॉन्फिडेंस आता है ज़्यादा रिस्क ले लेते हैं। ये सब बेहूदी चीज़ें होती हैं, किसी बात का कोई लॉजिक नहीं। कोई भी अगर ये सारी चीज़ें बोलते हैं ना, हाथ जोड़ लेना, आपकी चीज़ आप ही को मुबारक। वही बातें हैं कि ये बातें सिर्फ हम यहाँ बैठ करके और बस जो मन में आए नहीं बोल दे रहे हैं। जितना हमारा एक्सपीरियंस अभी तक का है, जितना हमारा एक्सपीरियंस है, छोटी छोटी चीज़ें जो हमने सीखी है ना, ये फ्री में हम आपको बता रहे हैं। अप्लाई कर दो, शायद उतना लॉस आप नहीं करो जितना हमने हमारे जैसे लोगों ने किया हुआ है। आगे की तरफ बढ़ते हैं, बातें स्टार्ट को तो बहुत आगे की तक हो जाती हैं। अब इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस है, इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस को क्यों ट्रेड, सारी चीज़ें हम यहाँ से हटा दें, आप सिर्फ एक प्राइस एक्शन को देखो, प्राइस नीचे गिर रहा है, नीचे गिर रहा है, नीचे गिर रहा है, ये रेड कैंडल्स हैं सारी। या चलिए यहाँ पर इनका हम कलर भी चेंज करके वापस से वॉल्यूम्स भी अपनी गिर रहे हैं, प्राइस नीचे volume भी नीचे। अब इसने क्या किया कि यहाँ पर एक सपोर्ट बना दिया और इस जगह पर एक पॉजिटिव कैंडल आप देखोगे कि एक पॉजिटिव कैंडल बनी है, प्राइस आपका ऊपर की तरफ। ये जो ग्रीन वाली अपनी कैंडल बनी थी, शायद अभी मैं सही से याद नहीं, यहाँ पर एक कैंडल बनी है और इसके अंदर बहुत सी कैंडल्स फॉर्म हो रही है, तीन कैंडल बन गई। और इन कैंडल्स ने क्या किया है, बड़ी वाली कैंडल के अंदर सेकंड वाली कैंडल की कम volume और इसकी volume ज़्यादा हो गई। अब समझो इस प्राइस एक्शन को, सारी चीज़ें देखिए हम लोगों के सामने है, कोई अलग से दिमाग लगेगा इसमें, बस रीड करना आना चाहिए। कैसे आप रीड करोगे, कैसे इसको आप जज करोगे, आपको क्या करना है। प्राइस आपका नीचे, volume नीचे, मतलब कि स्ट्रेंथ कम हो रही है। अभी स्ट्रेंथ कम हो रही है, इसका ये मतलब नहीं कि प्राइस यहाँ से सीधे ऊपर ही भाग जाएगी, ये वापस से नीचे भी गिर सकता है और सेल साइड में ज़्यादा वॉल्यूम्स बढ़ सकती हैं। पॉसिबिलिटीज़ के अकॉर्डिंग, हमारी अपनी एक पॉसिबिलिटी के अकॉर्डिंग हमने क्या किया कि वॉल्यूम्स तो नीचे आ रही, प्राइस भी नीचे, मे भी चांस है कि यहाँ पर प्राइस अपना सपोर्ट लेकर के ऊपर की तरफ चला जाए। ठीक है, हमने इस पॉसिबिलिटी के अकॉर्डिंग अपनी एक सपोर्ट लाइन ड्रॉ कर ली है ना। अब इस सपोर्ट पर हम देख रहे हैं कि एक ग्रीन सी कैंडल बन रही है हमारे पास, और इस वाली कैंडल के अंदर बहुत सी ऐसी कैंडल हैं, मतलब पर्टिकुलर अगर हम इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस के करंट चार्ट्स को देखें तो यहाँ पर एक ये वाली कैंडल बनी और यहाँ पर volume इंक्रीज हो गई, मतलब कि एक ऐसी बड़ी सी कैंडल फॉर्म हो रही है जिस कैंडल के अंदर मार्केट रुक गई है और यहाँ पर वॉल्यूम्स बढ़ रही हैं। अब बताइए क्या होगा, प्राइस आपका नीचे, volume नीचे, एक बड़ी सी कैंडल आपकी मदर कैंडल बनी, यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए। हमने यह इस दिन तो ट्रेड करने दिया, हमने यहाँ भी ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं किया, हमने वेट किया प्रॉपर कि प्राइस बस हमें इस रेंज के बाहर दिखे, ऊपर जाता हुआ दिखे, हम ट्रेड कर देंगे। सिर्फ इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस में ही नहीं, किसी भी स्टॉक में आप लगा दो चीज़ें, किसी भी स्टॉक में आप देख लेना क्या रिजल्ट्स निकल करके आते हो। कोई इंडिकेटर यूज नहीं होगा, कोई इंडिकेटर नहीं, सिर्फ volume ऑफ प्राइस को बस पढ़ लो आप, सब समझ में आ जाएगा। अभी देखिए यहाँ पर हम लोग चले आते हैं डेली टाइम फ्रेम पर, करंट चार्ट में आइए और ये देखिए सब सारी वही मार्किंग्स है हमारी, हम इसको कर देते रिमूव। देखिए volume क्या बोल रही है, नीचे है ना, इसके बाद में प्राइस भी आपका नीचे। अब इस पूरे जोन में कहाँ पर मार्केट रुकी है हम लोग कैसे देखेंगे, तो देखिए प्राइस हमारी इस एक कैंडल के अंदर ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अगस्त की जो कैंडल है ना, यहाँ पर आकर के रुक गई है, इस जगह पर मार्केट रुक गई है। अब क्या हो सकता है, वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं। यहाँ पर देखिए volume आपकी एक ही कैंडल के अंदर इंक्रीज हो गई। एक वीडियो बना करके हमने अपलोड किया था जिसमें दो, तीन और चार कैंडल्स के अंदर जैसे भी volume इंक्रीज हो रही है उस सारे सिस्टम को बहुत अच्छी तरह से समझाया था। अभी पर्टिकुलर उस वीडियो का टाइटल या थंबनेल कैसा हमें याद नहीं है, आप वीडियोस को चैनल को जब स्क्रॉल करोगे वीडियोस को तो आपको दिख जाएगा, वो वीडियो देखना बहुत हेल्प कर जाएगा आपकी। यहाँ पर देखिए volume इंक्रीज हो गया और प्राइस नहीं निकला, इससे क्या साबित होता है, एक ऐसा प्राइस जोन जिसमें प्राइस जाकर के रुक गया है बट जो वॉल्यूम्स हैं वो कॉन्टिन्यूसली इंक्रीज हो रही हैं, कॉन्टिन्यूसली इंक्रीज हो रही हैं, बट प्राइस उस जोन के बाहर नहीं निकल पा रहा है, प्रेशर बढ़ता जा रहा है इसके अंदर। अब जैसे ये ब्रेक होगा ना, आपको मूवमेंट देखने को मिलेगा। बहुत बार ये ब्रेकआउट्स फेल भी होते हैं, तो उस कंडीशन में हमें यहाँ पर प्रॉपर कंफर्मेशन चाहिए होते हैं, हमारी एंट्रीज के कंफर्मेशन, ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन, एक पर्टिकुलर स्टॉक सिलेक्शन कि किस तरह से हम लोग स्टॉक्स को सिलेक्ट करें, कैसे रीड कर रहे हैं, है ना। अब यहाँ पर देखिए जैसे ही प्राइस यहाँ से बाहर की तरफ आया, फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर आप आ जाओ, एक बड़ा सा ब्रेकआउट दिखाया, प्राइस आपका नीचे की तरफ और सीधे ऊपर चला गया। थ्री मिनट्स के टाइम फ्रेम पर आपको मिलेंगे कंफर्मेशन, जिन कंफर्मेशन की हम बात कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए ये है, ये कुछ कैंडल्स हैं, इन कैंडल्स के पास में अपनी एंट्री हुई थी और जस्ट जो मेरा स्विंग था ना, इस स्विंग के पास में हमारी हुई थी एंट्री। ये स्टॉप लॉस, ये जो ग्रीन वाली कैंडल आप देख रहे हो ना, यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस लगा हुआ था और जस्ट इस वाले लेवल के पास में अपनी एंट्री थी। ये प्रॉपर अपना ट्रेड एग्जीक्यूशन था आज। यहाँ पर देखिए क्या हुआ, इस जगह पर हम यहाँ से अपनी एग्जिट कर रहे थे, प्राइस देखिए नीचे की तरफ आने लगा, ये रेड कैंडल बन गई, इसने सपोर्ट ब्रेक कर दिया था इस जगह पर। निकलते निकलते यहाँ पर कुछ प्लानिंग बनी, उस प्राइस सीधे ऊपर की तरफ चला गया। तो कुछ वो जो कॉम्प्लीमेंट्स की बात कर रहे थे ना, तो कुछ वो जो कॉम्प्लीमेंट्स की बात कर रहे थे ना कि मार्केट ने सरप्राइज़ किया, तो यहाँ पर आकर के वही हम लोगों का जो करीब तेरह बारह साढ़े बारह हज़ार का कुछ का प्रॉफिट चल रहा था, वो अचानक से इंक्रीज़ हो गया, वो पंद्रह हज़ार के करीब पहुँच गया। बड़ी कैंडल बनी ना, ये देखिए करीब एक परसेंट से ज़्यादा बड़ी कैंडल बन गई थी अपनी, ये वाली देखिए तीन बजे की कैंडल, डेढ़ परसेंट की कैंडल है ये। अभी कई बार ऐसा होता है कि हम टारगेट्स को बुक नहीं करते, हम टारगेट का कोई ऑर्डर लगा के नहीं बैठते, तो उसका बेनिफिट भी होता है, उसका डीमेरिट भी होता है। अभी हो सकता है कि प्राइस आपका यहाँ पर आपको निकलना हो, आपका टारगेट है आपने लगा के रख दिया, प्राइस जैसे हिट हुआ आप निकल गए, प्राइस हिट हो गया आप निकल गए, मार्केट वहाँ से सीधे नीचे से लिए। कई बार ऐसा होता है कि प्राइस हिट हुआ और आप नहीं निकल पाए, होगा कि हमने यहाँ पर अपना प्राइस लगा कर ही नहीं रखा है और टारगेट हिट हो गया, हम नहीं निकल पाए क्योंकि ऑर्डर ही नहीं लगा था। ऐसे देखे टेक्निकली तो हिट हो गया और मार्केट वहाँ सीधे नीचे, तो लगता है कि यार हमने टारगेट लगा करके रखा क्यों नहीं। यही कुछ मेरे अपने पर्सनल इश्यूज हैं, या आप रीज़न भी मान सकते हो उनको कि हम नहीं लगा कर रखते। कई बार ऐसा होता है कि जो हमारे टारगेट उससे ज़्यादा मार्केट दे के चली जाती है, और कई बार ऐसा होता है कि टारगेट हिट हुआ, हम निकल नहीं पाए, मार्केट सीधे नीचे, हमने फिर लॉस भी किया, पूरा पूरा स्टॉप लॉस भी हमने हिट करवाया, तो वही चीज़ आगे घूम फिर के, या तो हमें टारगेट चाहिए या फिर स्टॉप लॉसेस चाहिए, हम बीच में नहीं निकलेंगे।
मार्केट अगर क्लोज होने को आ गई, अब तीन बज गया है, तीन पाँच तीन दस हो गया, अब तो वहाँ पर तो मजबूरी फिर आपको निकलनी पड़ेगा। आप नहीं निकलोगे तो ब्रोकर बाहर निकाल देगा। अदर ब्रोकर्स जो हैं वो बाहर निकालेंगे तो पैसा चार्ज करेंगे। मेरा जो ब्रोकर है एस्प्रेसो जो हम यूज़ करते हैं वो चार्ज वार्ज नहीं करता ऐसा कुछ। बाकी कोटक वगैरह आप देख लो, आपको इंट्राडे ट्रेड एग्जीक्यूट वगैरह करना है इंट्राडे के लिए कोटक बहुत अच्छा है, कोई रिफरल रिफरल लिंक वगैरह नहीं है अपना, वहाँ जाओ सीधे गूगल पर कोटक में अपना अकाउंट ओपन करवा लो, फ्री है। जितना ब्रोकरेज वगैरह ये सब लोग लेते हैं ना उतना ब्रोकरेज उसकी नहीं है, फ्री है बिल्कुल। काम करो उसके ऊपर, जहाँ मर्जी वहाँ अकाउंट ओपन कराओ, जहाँ मर्जी वहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट करो। बट जब तक टेक्निकल्स को उतनी अच्छी तरह से समझ ना जाओ, साइकोलॉजी जब तक मजबूत ना हो जाए तब तक भागो मत, आगे आगे मत भागो। आई होप कि वीडियो आपको समझ में आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप लोग चाहो तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। काफ़ी सारी चीज़ें जो कि वहाँ पर हम अपडेट करते रहते हैं। Thanks and we will meet again.